Jharkhand important books and authors, महत्वपूर्ण पुस्तकें और लेखक। तो दोस्तों हम लोग अभी यहाँ पर इसी चीज़ को बात करेंगे कि महत्वपूर्ण पुस्तकें जो झारखंड से रिलेटेड हैं और साथ साथ उनके जो लेखक कौन है, उनके जो ऑथर्स कौन है, इसके बारे में देखेंगे। पार्ट वन में हम लोगों ने देखा था बहुत सारे बुक्स को और हो सकता है कि आप लोगों ने याद कर लिया होगा। तो दोस्तों हम लोग ये जो अभी पार्ट टू है इसमें भी बहुत सारी बुक्स को देखेंगे जो कि इंपॉर्टेंट, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है और यहाँ से क्वेश्चन पूछने की ज़्यादा से ज़्यादा संभावना है। तो आप लोगों को सारी चीज़ों को ध्यान रखना है। तो पार्ट वन को आप लोग जाके देख सकते हैं जो नहीं देखे हैं, और अभी जो है पार्ट टू वो अभी आप लोगों को मैं यहाँ पे बताता हूँ। तो चलिए हम लोग देखते हैं और यहाँ पे जो इम्पोर्टेंट है वो भी मैं आप लोगों को बताता हूँ। तो पहला है गीत झोपा, ये जो है बुक का नाम है, तो इसको लिखे हैं राम प्रसाद साहू। तो ये आप लोग ध्यान रखेंगे कि राम प्रसाद साहू के द्वारा जो लिखा गया वो है गीत झोपा। दूसरा है जयपाल सिंह एक रोचक कहानी, यह है किताब का नाम और इनको जो लिखे हुआ है बलबीर दत्त। तो आप लोगों को ये भी ध्यान रखना है कि जो बलबीर दत्त के द्वारा लिखा गया किताब है वह है जयपाल सिंह एक रोचक कहानी। तो इसमें जयपाल सिंह के बारे में बताया गया है और आप लोगों को मालूम होगा कि ये जो जयपाल सिंह थे ये हॉकी टीम के कैप्टन थे इंडिया के, जो कि एम्स्टर्डम ओलंपिक में भारतीय हॉकी टीम का इन्होंने नेतृत्व किया था। तो आप लोगों को ये ध्यान भी रखना है। तो बलबीर दत्त के द्वारा जो लिखा गया हुआ है जयपाल सिंह एक रोचक कहानी, यह है बुक का नाम, आप लोग याद रख लेंगे। Sumrai Tete as a role model athlete for younger people in India, तो ये है बुक का नाम जो कि सुमराय टेटे पर आधारित है और इसको जो लिखे हैं वह है सरोजिनी लकड़ा। तो सरोजिनी लकड़ा के द्वारा जो लिखा गया है वह सुमराय टेटे के ऊपर में किताब लिखा गया है और यह है as a role model athlete for younger people in India. तो आप लोगों को ध्यान रखना है कि सुमराय जो टेटे थे वह फेमस हॉकी के खिलाड़ी थे, तो ये आप लोग याद रखेंगे। सुमराय टेटे जो कि है बुक का नाम, वह सरोजिनी लकड़ा के द्वारा लिखा गया बुक है। आगे देखते हैं शिशिर जली, तो यह है बुक का नाम, इसको लिखे हैं कालीचरण हेम्ब्रम। तो ये भी आप लोगों को ध्यान रखना है कि जो है शिशिर जली जो बुक है वह लिखे हैं कालीचरण हेम्ब्रम। आगे है सरना आदि धर्म जो कि कुड़ुक भाषा में लिखा गया है, इनको लिखे हैं भीखू तिर्की। ये भी वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है सरना आदि धर्म जो कि कुड़ुक भाषा में लिखा गया है और इसको लिखे हैं भीखू तिर्की। तो ये आप लोगों को याद रखना ही रखना है, यहाँ से क्वेश्चन पूछ जाने की ज़्यादा से ज़्यादा संभावना है। तो चलिए अब हम लोग आगे देखते हैं। और माई बोरीसाइला, तो यह है बुक का नाम माई बोरीसाइला और इसको जो लिखी है वह है महुआ मांझी, जो कि अभी राज्यसभा के सांसद भी हैं हमारे झारखंड से, ये भी आप लोगों को ध्यान रखना है। तो महुआ मांझी के द्वारा जो लिखा गया बुक है वह है माई बोरीसाइला और यह जो है माई बोरीसाइला यह बांग्लादेश अभ्युदय से रिलेटेड है, तो ये भी आप लोग याद रख सकते हैं और ये इम्पोर्टेंट भी हो जाता है। इसके अलावा दोस्तों माई बोरीसाइला के अलावा जो महुआ मांझी जो बुक लिखे हैं वह है मरांग घोड़ा नीलकंठ हुआ, ये बुक भी इन्हीं के द्वारा लिखा गया है। तो ये दोनों बुक को आप लोगों को ध्यान रखना है। और दोस्तों महुआ मांझी को जो है इस माई बोरीसाइला के लिए यूनाइटेड किंगडम का कथा सम्मान पुरस्कार भी मिला हुआ है, कथा सम्मान पुरस्कार भी मिल चुका है महुआ मांझी को। तो ये आप लोग याद रखेंगे, यूनाइटेड किंगडम का कथा सम्मान पुरस्कार माई बोरीसाइला के लिए महुआ मांझी को मिल चुका है। अब देखते हैं आगे, द कन्फ्यूज्ड माइंड, यह है बुक का नाम। तो इसको जो लिखे हुआ है निवेदिता डांग। तो ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है कि निवेदिता डांग के द्वारा जो बुक लिखा गया हुआ है द कन्फ्यूज्ड माइंड, तो ये इंपॉर्टेंट है, आप लोग याद रखेंगे। हो सकता है यहाँ से जो है jssc के एग्जाम में क्वेश्चन पूछ ही लिया जाए, तो ये इंपॉर्टेंट हो जाता है, आप लोगों को मैं बता दे रहा हूँ। आगे है बिरहोर हिंदी इंग्लिश शब्दकोश, तो ये भी इंपॉर्टेंट है। बिरहोर जो है एक यहाँ पे आदिवासी हैं, तो इसके बारे में जो है हिंदी इंग्लिश शब्दकोश भी बनाया गया है और इसको जो बनाया है वह है देव कुमार। तो देव कुमार के द्वारा जो लिखा गया है किताब या डिक्शनरी है वह है बिरहोर हिंदी इंग्लिश शब्दकोश। तो ये भी वेरी वेरी इंपॉर्टेंट हो जाता है। यहाँ पे जो है पार्ट टू में यहाँ पे अधिकतर बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट बुक सब के बारे में ही बताया गया था, आप लोगों को ये सबको याद रखना है। आगे देखते हैं जन्म दिसोम उजारो काना, तो यह है, इसको जो लिखे हैं बुक वह है सालगे हांसदा। तो सालगे हांसदा के द्वारा लिखा गया जो बुक है वह है जन्म दिसोम उजारो काना, जो कि संथाली भाषा का है और इसका जो अर्थ होता है वह है जन्मभूमि वीरान हो रही है। तो जन्मभूमि वीरान हो रही है, ये भी आप लोग याद रखेंगे, इसको कहा जाता है। तो दोस्तों यह है इस किताब के लेखक सालगे हांसदा को साहित्य अकादमी युवा पुरस्कार 2022 भी दिया गया है। तो ये जानकारी को आप लोगों को याद रखना है कि सालगे हांसदा को जो है जन्म दिसम उजारो काना के लिए साहित्य अकादमी पुरस्कार भी दिया गया है। अब हम लोग आगे देखते हैं ओलोन बाहा, तो यह बुक का नाम ओलोन बाहा, इसका अर्थ होता है अलंकार पुष्प और इसको जो लिखे हुआ है जोबा मुर्मू। तो ये जोबा मुर्मू के द्वारा लिखा गया है ओलोन बाहा, तो ये भी वेरी वेरी इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो आप लोगों को ये सब सारी चीज़ों को याद करना है। और दोस्तों ये जो है जोबा मुर्मू वो पूर्वी सिंहभूम की रहने वाली हैं, पूर्वी सिंहभूम के करंडी की रहने वाली हैं और इनको भी बाल साहित्य पुरस्कार मिल चुका है, बाल साहित्य पुरस्कार मिल चुका है। तो ये आप लोग याद रखेंगे कि जोबा मुर्मू जो हैं वो ओलन बहा पुस्तक के लेखक हैं, जिनका अर्थ जो होता है वो अलंकार पुष्प है और इनको यहाँ पे बाल साहित्य पुरस्कार मिल चुका है। आगे देखते हैं गुड़दक कासादक, यह बुक का नाम गुड़दक कासादक और इनको जो लिखे हुआ है रूपचंद हांसदा। तो रूपचंद हांसदा के द्वारा जो लिखा गया बुक है वह गुड़दक कासादक है और इसका जो अर्थ होता है मीठा गुड़ तीता गुड़ ये है। और यह जो है बुक वह एक कविता संग्रह का बुक है, कविता संग्रह है। तो इसको भी आप लोग ध्यान रख सकते हैं, याद रख सकते हैं। तो गुड़ द कांसा तक जो बुक है वह रूपचंद हांसदा के द्वारा लिखा गया है। आगे देखते हैं कोरवा भाषा का शब्दकोश। तो कोरवा भाषा का शब्दकोश जो बुक है उसको लिखा है हिरामन कोरवा। तो हिरामन कोरवा के द्वारा जो लिखा गया बुक है वो आप लोग ध्यान रखेंगे और यह भी वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। और कोरवा भी यहाँ का एक आदिवासी वर्ग है, आदिवासी समाज है, ये भी आप लोगों को याद रखना है। तो ये आप लोग बहुत सारी चीज़ों को यहाँ पे ध्यान रख सकते हैं। आगे देखते हैं माने रेना अरहंगा, ये भी एक बुक है माने रेना अरहंगा। इनको जो लिखे हुआ है निरंजन हांसदा। तो निरंजन हांसदा के द्वारा जो लिखा गया है वो माने रेना अरहंगा है। और यह जो बुक है वह भी एक कविता संग्रह है, कविता संग्रह। तो इस, इसको भी आप लोग थोड़ा सा याद रख सकते हैं। सगई गनादे, तो यह है बुक का नाम सगई गनादे, इसको जो लिखे हुआ है कानू हांसदा। तो ये आप लोग ध्यान रखेंगे। और ये जो सगई गनादे है यह क्या है, तो यह उपन्यास है। तो ये भी आप लोग ध्यान रख सकते हैं। तो कानू हांसदा के द्वारा जो लिखा गया बुक है सगई गनादे, यह उपन्यास है। हली मोने, ये बुक है हली मोने को जो लिखे हुआ है कौन है, तो वह है शोभा हांसदा। तो शोभा हांसदा जो लिखी है बुक वह है हली मोने। और ये जो हली मोने है वह कविता से, कविता, तो ये कविता लिखा हुआ है और इसके लिए इनको साहित्य बाल अकादमी पुरस्कार मिला हुआ है। तो ये भी आप लोग थोड़ा सा ध्यान रखते हैं। साहित्य बाल अकादमी पुरस्कार शोभा हांसदा को मिला है हली मोने के लिए और यह एक कविता संग्रह है। और दोस्तों ये जो है शोभा हांसदा, यह पूर्वी सिंहभूम के चाकुलिया के रहने वाली हैं, तो ये भी आप लोग ध्यान रख सकते हैं। आगे है the soldiers girl, यह है बुक का नाम और इसको जो लिखे हुआ है स्वप्निल पांडे। तो यह भी वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। The soldiers girl यह स्वप्निल पांडे के द्वारा लिखा गया बुक है। और दोस्तों ये जो है B I T Mesra, B I T Mesra की स्टूडेंट रह चुकी हैं। जो इसमें जिस लड़की की कहानी है वह बी I T Mesra की स्टूडेंट रह चुकी हैं। और यह जो बुक है दोस्तों वह लव स्टोरी वाला रोमांस, रोमांस नोवेल है। और इसमें जो है लव स्टोरी वह क्या है, तो वह पारा कमांडो, पारा कमांडो से रिलेटेड है यह the soldiers girl book. और इसको जो लिखे हुआ है स्वप्निल पांडे। तो आप लोगों को इतनी सारी जानकारी को ध्यान रखना ही रखना है, ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट हो जाता है।
निकिता सिंह जो कि
रांची की रहने वाली है, तो इनके द्वारा भी बुक लिखा गया है जो कि इम्पोर्टेंट ही है। तो यहाँ पर देखिए लव एट फेसबुक जो कि 2011 में प्रकाशित हुआ था, एक्सीडेंटली इन लव ये भी 2011 में, If it's not forever it's not love 2012 में, द प्रोएज 2012 में, 25 स्ट्रोक्स ऑफ काइंडनेस 2013 में, समवन लाइक्स यू 2013 में, राइट हियर राइट नाउ 2014 में, द अनरीजनेबल फॉलोज 2013 में, affair after all this time 2015 में, लाइक ए लव सॉन्ग 2016 में, एवरी टाइम इट रेन्स 2017 में, लेटर्स टू माई एक्स 2018 में और द रीजन इज़ यू 2019 में। तो इतने सारे बुक्स जो हैं वो लिखे गए हैं निकिता सिंह जो कि रांची की रहने वाली है, तो इनके द्वारा। और यहाँ से क्वेश्चन भी पूछे जा चुके हैं jssc में, तो आप लोग थोड़ा सा ध्यान रख सकते हैं। यहाँ पे इतने सारे बुक्स तो दिए हुए हैं, लेकिन इसमें से कुछ कुछ बुक्स जो हैं उनको आप लोगों को ध्यान रखना ही रखना है, याद भी कर लेना है। तो दोस्तों इस प्रकार से आपने जो है पार्ट टू में भी कुछ बुक्स के बारे में देखे जो कि वेरी वेरी इंपॉर्टेंट था, तो आप लोग इन सारे बुक्स को ध्यान रखेंगे। तो यहाँ पर जितने भी जो बुक्स के बारे में मैंने बताया वो आप लोग थोड़ा सा ध्यान रख लेंगे, तो हो सकता है आप एग्जाम में अगर इस क्वेश्चन पूछता है तो इसको बना लेंगे। तो देखिए दोस्तों आप लोग पार्ट वन को भी देख सकते हैं, उसके बाद फिर पार्ट टू को देख सकते हैं। तो सारी चीज़, सारी जो बुक्स हैं इंपॉर्टेंट बुक वो मैंने आप लोगों को बता दी है।